प्रेंस टाटा नेक्शन मेर वैसे तो बहुत सरे ऐसे पॉइंट मिल जाता है गाड़ी के अंदर में जहां पे आप बैक को हुक कर सकते हैं और वो पॉइंट में आपको पहले दिखा देता हूँ बूट साइड में आपको लेफ्ट एंड राइट में आपको दो हुक का पॉइंट मिल जाता है जहां पर आप एराउंड 2 kg तक वेट दे सकते हैं और अंदर के तरफ यहां पर एक हुक का पॉइंट मिल जाता है दूसरे साइड में भी मिल जाते है वहां पर हुक का पॉइंट सामने के तरफ यहां पर भी hook का point मिल जाता है लेकिन फिर भी practical use में जब कोई गाड़ी के अंदर में जाता है तो यहां पर ऐसे बैठ के seat का सामने जो headrest का back side है वो सबसे उसके लिए convenient लगता है कि यहां पर back को hook कर दे यह वैसे mobile order है यह नहीं बात कर रहा हूँ तो उसके लिए यहां पर आप देख सकते है LPS के तरफ से यहां पर back holder मिल जाता है जो की काफी convenient है और यह जो brand है basically इंडिया है LPS लेकिन जो product है वो Japanese product है तो यह LPS company इसको इंडिया पर marketing कर रही है तो काफी अच्छा अच्छा product यह लोग provide कर रही है यह जो product देख रहे है मेरे पास review के लिए आया है और यह कोई paid promotion नहीं है इसको कैसे fit करना पड़ेगा आपको मैं दिखा जाता हूँ बहुत easy है कोई जंजट वाला बात नहीं है यह 2 kg, 2 kg वेट ले सकता है बीच वाला पॉइंट है यह basically umbrella hanging point है तो काफी अच्छा दिमाग लगाया है मेरे घर पे जो umbrella है यहाँ पे hook नहीं हो सकता क्योंकि उसका थोड़ा डाया जादा बड़ा है लेकिन हो सकता है यह दूसरा जो umbrella तो यहाँ पे 2 kg, 2 kg और यहाँ पे आप 1 kg तक लोड दे सकते है मतलब यह total जो setup है 5 kg लोड ले सकती है हमारे country में यह point काफी important माना जाता है Melly for Ladies जब भी वो आते हैं तो यही पे bag hang करने का यहाँ पे डाल देते है और सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है जब backside में कोई bag रख देता है तो IRVM का कोई मतलब नहीं रह जाता है आप वहाँ पे total view ब्लॉक हो जाता है तो उससे better है कि आप यहाँ पे setup लागा ले जहाँ पे कोई भी purse को आप यहाँ पे hang कर सकते हैं और इस टाइब का bag को भी आप hang सकते हैं school bag जो रहता है यहाँ पर भी आप इसको hang कर सकते हैं तो यह ज्यादा convenient है लोड तो अच्छा लेही सकता है अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको कैसे fix करना पड़ता है तो इसको fix करने के लिए headrest का जो यहाँ पर जो रॉड जो है इसको आप open करना पड़ाएगा और यहाँ पर एक lock मिलता है इसको आपको basically दवाना है और headrest को push करने से उपर के तरफ यह खुल के निकल के आ जाएगा ठीक है और यह जो डाया है यह basically यहाँ पर जो holes आप जो holes है वह मेरा यहाँ पर matching हो रहा है तो बस मुझे इसको यहाँ पर set करना है इसको यहाँ पर डालना है और इसको just push कर देना है ओके बस काम हो गया बस I think 30 seconds भी नहीं लगे होंगे इसको setup करने में तो इतना easy है आप खुछ से भी कर सकते हैं तो friends अगर मेरा demonstration आपको अच्छा लागा तो please मेरे channel को subscribe कर लीजे इसी type को और वीडियो देखने के लिए और यह जो concept है अगर आपको पसंद आया है और purchase करना चाहते हैं तो description box में इसका मैं buy link दे दूँगा वहाँ पे click करके आप diet इसको purchase कर सकते हैं वीडियो के end करते हैं दोस्तों thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider